नमस्कार, GORAKHPUR NEWS में आपका स्वागत है। मैं पूजा वर्मा। तो अब उत्तर प्रदेश बनेगा देश के फार्मा का हब। देश में बनने हैं चार फार्मा पार्क। सीएम योगी चाहते हैं कि एक पार्क बने उत्तर प्रदेश में। इसके लिए वह केंद्रीय उर्वरक एवं रसायन मंत्री को लिख चुके हैं पत्र। प्रस्तुत है GORAKHPUR NEWS के लिए गिरीश पांडेय की विशेष रिपोर्ट। सब कुछ ठीक रहा तो आने वाले वर्षों में उत्तर प्रदेश देश के दवा उत्पादन या चिकित्सकीय काम में प्रयोग आने वाले उपकरणों का हब बनेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस बाबत पहल की है। उन्होंने इस बाबत उत्तर प्रदेश की संभावनाओं का जिक्र करते हुए केंद्रीय उर्वरक एवं रसायन मंत्री सदानंद गौड़ा को करीब माह भर पहले पत्र भी लिखा है। अब गेंद केंद्र के पाले में है। दरअसल भारतीय दवा उद्योग का दुनिया में तीसरा नंबर है। बावजूद तमाम दवाओं के कच्चे माल के लिए भारत चीन पर निर्भर है। कुछ दवाओं के कच्चे माल के संदर्भ में तो यह निर्भरता 80 से 100 फीसद तक है। कोरोना के संक्रमण की शुरुआत चीन से हुई है। स्वाभाविक रूप से कच्चे माल का संकट भी हुआ। इनके मंगाने के खतरे अलग से। लिहाजा नीति आयोग, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और केंद्र के संबंधित विभागों ने तय किया कि क्यों ना देश को दवाओं और चिकित्सकीय उपकरणों के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए देश में ही फार्मा और फार्मा उपकरण बनाने वाले पार्क बनाए जाएं। पिछले दिनों केंद्रीय कैबिनेट ने भी देश में चार ऐसे पार्क बनाने का निर्णय लिया। मुख्यमंत्री का संबंधित केंद्रीय मंत्री को लिखा गया पत्र भी इसी संदर्भ में है। अपने पत्र में मुख्यमंत्री ने लिखा है कि संज्ञान में आया है कि केंद्र सरकार देश में ऐसे पार्क स्थापित करने के बारे में सोच रही है। उत्तर प्रदेश में लखनऊ और नोएडा इसके लिए बिल्कुल उपयुक्त है। मसलन लखनऊ में केंद्र के चार दवा अनुसंधान केंद्र हैं। इनके शोध का स्तर बेहद स्तरीय है। इनके द्वारा कई रोगों की उच्च कोटि की दवाएं और चिकित्सकीय उपकरण बनाए भी जा रहे हैं। इसके अलावा गौतम बुद्ध नगर नोएडा का शुमार देश के विकसित औद्योगिक क्षेत्रों में होता है। वहां जेवर में अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बन जाने से निर्यात भी आसान हो जाएगा। सरकार की नई औद्योगिक और फार्मा नीति भी निवेशकों के बेहद मुफीद है। प्रधानमंत्री की मंशा अगले पाँच वर्ष में देश की अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर बनाने का है। उसी क्रम में, उसी अवधि में हम उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर करना चाहते हैं। लिहाजा उत्तर प्रदेश को प्रस्तावित चार बल्क ड्रग्स या मेडिकल डिवाइस पार्क आवंटित करने का कष्ट करें। मालूम हो कि जिन राज्यों में इन पार्कों का निर्माण होगा उनको केंद्र सरकार की ओर से तमाम रियायतें मिलेंगी। सरकार उन पार्कों में solvent recovery plant, common effluent treatment plant और दवाओं की जांच के लिए प्रयोगशाला बनाकर देगी। इसके अलावा उत्पाद के आधार पर भी प्रोत्साहन देय होगा। इससे देश दवाओं और मेडिकल उपकरणों के क्षेत्र में आत्मनिर्भर होगा। अप्रत्याशित स्थितियों में उसे किसी भी देश पर निर्भर नहीं रहना होगा।